जो बंदा है या जिसने यहाँ पर यहाँ बाई किया है, इसको 46 मिलियन का ये वॉल्यूम है, तो इसको ये खबर पता है कि डेफिनेटली इसमें फ्यूचर में कुछ हो सकता है, इसलिए ये स्टॉक इसने अभी तक होल्ड करा और बेचा अभी तक नहीं है। तो हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
तो दोस्तों लाया हूँ आपके लिए एक और पेनी स्टॉक जो करंटली पचास और उनचास पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो देखते हैं कि दोस्तों स्टॉक के प्रॉफिट एंड लॉस कैसे है और उसका शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है और क्या आपको इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए और इस, इस पर्टिकुलर स्टॉक का बिजनेस कैसा है। और देखेंगे मेरे कुछ स्टॉक की होल्डिंग जो मैंने आपके साथ शेयर की थी लास्ट वीडियो के माध्यम से, तो कुछ स्टॉक्स में आप लोग कमेंट करते रहते, रहते हो नीचे, तो उसका भी एक छोटा सा अपडेट दे देता हूँ क्योंकि बहुत लोग चिंतित रहते हैं कि क्या करे क्या करे। तो बहुत बार जैसे मैंने आपको बताया पेनी स्टॉक में जो आपको मैंने बताता हूँ, आप अपने पेनी स्टॉक में आप पहले तो अपनी पूरी कैपिटल इन्वेस्ट मत किया करो, आप अपना कैपिटल का एक या दो परसेंट हिस्सा इन्वेस्ट किया करो, ठीक है। और मेरे कहने पर बिल्कुल भी मत जाना, आप अपनी रिसर्च पहले खुद करना, उसके बाद पेनी स्टॉक को बाय कर सकती हो, राइट। मुझे ब्लाइंडली फॉलो करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, पहली बात तो। और दूसरी बात दोस्तों, अगर आप पेनी स्टॉक को बाय कर रहे हो तो उसमें पहले तो आप वो ट्रेडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बाय नहीं कर रहे हो, आपको जो मैंने पेनी स्टॉक दिए हैं वो कम से कम आपको दो से चार साल तक होल्ड करने पड़ेंगे, तभी वो जाके आपको एक अच्छी रिटर्न दिखा सकते हैं, राइट। तो मतलब आपको अपना पैसा ब्लॉक करना पड़ेगा। अगर आप उसके लिए रेडी हो तो डेफिनेटली आप इसको बाय कर सकते हो। और दूसरी बात, पेनी स्टॉक कोई गारंटी नहीं देता है कि डेफिनेटली वो मल्टी बैगर हो सकते हैं, राइट। अगर आप दस स्टॉक लोगे तो दस में से दो स्टॉक तो हो सकते हैं, लेकिन आठ जीरो होंगे, मतलब आपका पैसा डेफिनेटली उसमें डूब सकता है। तो ये रिस्क फैक्टर उसमें इन्वॉल्व रहता है, इस बात को ध्यान रखते हुए आप पेनी स्टॉक में इन्वेस्ट करना अगर करना चाहती हो तो। अब स्टार्ट करते हैं वीडियो कि स्टॉक का नाम क्या है और हम हमें क्यों स्टॉक को में बाय करके चलना चाहिए। दोस्तों स्टॉक का नाम शालीमार प्रोडक्शन लिमिटेड कंपनी है और बेसिकली जो काम करती है मूवीज़ का और मीडिया का, ठीक है, प्रोडक्शन करती है। और ये कंपनी bse में लिस्टेड कंपनी है। और दोस्तों कंपनी के बारे में और आगे जाने से पहले मैंने कुछ स्टॉक आपको रिकमेंड और सजेस्ट किए थे जो काफ़ी अच्छा परफॉर्म अभी कर रहे हैं, तो एक बार उनको देख लेते हैं, छोटा सा अपडेट दे देता हूँ उनके बारे में भी, क्योंकि बहुत सारे लोगों का नीचे क्वेश्चन आते रहता है कि सर इसके बारे में अपडेट दीजिए, इसके बारे में अपडेट दीजिए। तो देखिए अभी मैं आपको सिर्फ दो को दो का अपडेट अपडेट दे रहा हूँ, बाकी मैं धीरे धीरे करके आपको अपडेट देता रहूँगा। महाकॉप हमने यहाँ बाई किया था बीस पैसे के आसपास, अभी इकहत्तर पैसे चल रहा है, अभी इसमें लोअर सर्किट लगना स्टार्ट हो गया है, राइट। इसकी कुछ डी मर्जर की खबर थी, एक हमारे दोस्त है उन्होंने कमेंट करके हमें अपडेट कर दिया था कि इसका डी मर्जर नहीं हुआ है, तो इस वजह से स्टॉक में इतना अच्छा आपको बाउंस देखने को मिला है दो सौ तिरपन परसेंट का, राइट। तो अब ये स्टॉक नीचे की तरफ आ रहा है, ज़्यादा चिंता का करने की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है।
और एवरेज आउट करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, बैठे रहो। जब एक प्राइस आएगा अच्छा सा पचास पैसे के आसपास अगर ये स्टॉक आता है, ठीक है, वहाँ पर एक बाय बनता है, लेकिन उस समय जब आएगा तो वो तब की तब देखेंगे, राइट। अभी इसमें आप बैठ सकते हो आराम से। अगर आपको ज़्यादा टेंशन हो रही है, अगर वरी हो तो आप एग्जिट कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं, मैं तो इसमें बैठा रहूँगा आराम से, ठीक है। और दूसरा हमारा नाइसा कॉप जो हमें ऑलमोस्ट दो सौ पचास परसेंट की रिटर्न दे रहा है, ठीक है। तो इसमें तो देखो मेरी जो स्ट्रैटेजी है, मैंने आपको बताया कि भाई मेरे कहने पर मेरे वर्ड में बिलीव मत करना, राइट। आप खुद की रिसर्च करके आप खुद पेनी स्टॉक निकालो और उसको बाय करना स्टार्ट करो, राइट। मैंने कुछ पेनी स्टॉक निकाले थे, मुझे अभी अच्छे रिटर्न दे रहे हैं। आपके साथ मैं रिकमेंड और सजेस्ट कर देता हूँ कि भाई देखो मैंने इस स्टॉक में देखा अच्छा लग रहा है, शायद मैं बाय करूँगा, और मैं बाय करता भी, ऐसी बात नहीं, नहीं करता हूँ, ठीक है। अब रही बात इन स्टॉक को सेल करने की, ये आप मैं छोड़ता हूँ कि आपको कब सेल करना है। मैं इनको सेल करूँगा या तो ये पैसा जो मैंने लगाया इसमें या तो जीरो होगा या वो अच्छे मुझे रिटर्न दे के जाएंगे। तो मेरा यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट रहता है, राइट। तो आप अब देख लीजिए आप कितना अमाउंट खोने के लिए रेडी हो। खोने मतलब अब ये नहीं कि आप पूरे के दस हज़ार रुपये एक लाख रुपये इसमें लगा दो, नहीं। जैसे मैंने बताया ना, दो परसेंट ऑफ your capital या दो परसेंट ऑफ your salary, जो मंथली सैलरी आप लेते हो, इस तरीके से आप पेनी स्टॉक में अपना पोर्टफोलियो बना सकते हो। साथ में जो बड़े ब्लू चिप कंपनीज है आप उनमें भी थोड़ा थोड़ा करके इन्वेस्ट करो। अगर आप दो परसेंट पेनी स्टॉक में कर रहे हो तो आप उसको डबल कर दो, फाइव परसेंट आप कर दो उधर ब्लू चिप कंपनी में, ठीक है। ब्लू चिप का मतलब होता है निफ्टी फिफ्टी की कंपनी तो है ही, साथ में आप थोड़ा जो स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक है जो पचास रुपये सौ रुपये चल रहे हैं, आप उनमें भी इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हो। तो इस तरीके से आप पूरे के पूरे मार्केट के जो स्टॉक है सेक्टर है, हर सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करो। ये नहीं है कि आप सिर्फ पेनी स्टॉक के पीछे पागल हो जाओ, राइट। तो अगर आपको वीडियो थोड़ा ही पसंद आता है तो भाई सबसे पहले तो वीडियो में लाइक कर देना और शेयर पक्का करके जाना। शेयर आप कर सकते हो, आप शेयर कर सकते हो ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक में, ताकि हमारा वीडियो दूसरे भाइयों के साथ पहुंच सके और उनकी भी थोड़ी मदद हो सके कि आप कैसे पेनी स्टॉक को सिलेक्ट कर सकती हो और कैसे स्टॉक मार्केट में आप एक अच्छा मुनाफा कर सकती हो। मैं ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इन्वेस्टिंग की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इन्वेस्टिंग करके कैसे आप कर सकते हो। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं आज के हमारे स्टॉक की तरफ। ये best penny stock for 2021 हो सकता है और it could be a multibagger stock, right. एक, एक मल्टी बैगर स्टॉक भी हो सकता है और आपकी एक अच्छी रिटर्न दिखा सकता है। पहले मैं आपको स्टॉक के बारे में थोड़ा बता देना चाहता हूँ। ये स्टॉक ना काफ़ी लंबे समय से पचास पैसे के रेंज में ट्रेड करा, काफ़ी लंबे समय, काफ़ी लंबे समय का मतलब होता है पाँच साल के पीरियड से, राइट। तो मतलब शायद आपको इसमें सेलर, मतलब सेलर शायद बहुत कम मिले, तो हो सके ना तो रोज़ की रोज़ अगर आपको टाइम मिलता है तो एक, एक बिड प्लेस कर सकते हो। मैं भी कल मॉर्निंग में एक बिड प्लेस कर दूंगा। ए एम ओ ऑर्डर करके एक, एक चीज़ होती है आफ्टर मार्केट ऑर्डर, आप इसको प्लेस कर सकते हो। तो मैं भी शायद अभी वीडियो बनाने के बाद ग्यारह बारह बजे प्लेस कर दूंगा, तो आप उसको प्लेस कर सकते हो। क्या पता मॉर्निंग में आपको ही मिल जाए, राइट। लेकिन आपको रोज़ बिड डालनी पड़ती है। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर ये स्टॉक हमें बाय नहीं कर पाते हैं। तो भाई देखो यार, आप बाय नहीं कर पाए तो ये आप अपने ब्रोकर से बात करो, उनसे कौन, उन्हें कंसर्न करो कि भाई हम इसको बाय करना चाहते हैं, क्यों नहीं कर पा रहे। अगर नहीं कर पा रहे हो तो आप दूसरे जो ब्रोकरेज हाउसेज है उनके साथ अकाउंट खुला सकते हो, तो वहाँ पर आप डेफिनेटली आराम से इसको बाय करके चल सकते हो। तो दोस्तों स्टॉक का जो मार्केट कैप है 48 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। करंट प्राइस चल रहा है आपका फोर्टी नाइन पैसे के आसपास चल रहा है। हाई लो जैसे मैंने बताया कि स्टॉक एक टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है लास्ट पाँच सालों से, पाँच सालों से इसी रेंज में ट्रेड कर रहा है। इसी वजह से स्टॉक मुझे अच्छा लग रहा है, क्योंकि कोई स्टॉक अगर पाँच साल से एक रेंज में ट्रेड करता है ना तो कुछ ना कुछ उसमें बात होती है, राइट। तो या तो वो किसी खबर का वेट कर रहा है कि वो खबर आए उसके बाद स्टॉक में मूवमेंट आएगी, तो जब वो खबर आउट हो जाएगी तो शायद आपको मौका नहीं मिल पाएगा स्टॉक को पकड़ने का। तो इसलिए भाई बेहतर है कि पहले ही अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर लो थोड़ी बहुत क्वांटिटी, राइट। और दोस्तों बुक्स के अकॉर्डिंग काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है, एक रुपये का इसका वैल्यू होना चाहिए एज पर बुक्स, और ये स्कैनर डॉट इन की तरफ से भी है। और दोस्तों देख सकते हो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, राइट। कंपनी में मतलब कर्जा थोड़ा बहुत कम कर्जा होगा जो ये आराम से दे सकती है। और और जैसे मैंने आपको बताया स्टॉक अपने बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है, काफ़ी अच्छी बात है स्टॉक के लिए। और दोस्तों मैंने क्वार्टरली रिजल्ट खोल रखे, तो क्वार्टरली रिजल्ट इसके इतने अच्छे नहीं है, लेकिन सितंबर क्वार्टर में आप देख सकते हो इसने आठ लाख के आसपास का प्रॉफिट दिया है। एक डिसेंट प्रॉफिट कंपनी ने शो किया है आठ लाख के आसपास का, और लगातार कुछ लास्ट कुछ दो साल के आसपास में इसको लॉस ही हो रहा था, माइनस ग्यारह लाख के आसपास का, माइनस तेरह लाख के आसपास का। तो मतलब सितंबर क्वार्टर में एक उम्मीद जगी है कि हाँ स्टॉक में कुछ हो सकता है, राइट। स्टॉक का फ्यूचर ब्राइट है, मतलब ब्राइट मतलब ब्राइट का कहने का मतलब ये नहीं है कि ये स्टॉक चार सौ रुपये का हो जाएगा। ब्राइट का मतलब कि आपको एटलीस्ट यहाँ से हंड्रेड परसेंट की रिटर्न तो दिखा सकता है अगर आप बाय करते हो, राइट। बाकी आप खुद की रिसर्च में डेफिनेटली ऐड करना, कोई सुझाव होगा तो डेफिनेटली नीचे कमेंट कर सकते हो। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन आप देख सकते हो ऑलमोस्ट चार परसेंट के आसपास जंप हुआ है सितंबर के क्वार्टर में। तो डेफिनेटली उम्मीद है कि जो अगला क्वार्टर है, जो दिसंबर क्वार्टर भी जा चुका है, इसके रिजल्ट जब इसके आएंगे तो डेफिनेटली एक अगर पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं तो डेफिनेटली बायर्स इसमें एक्टिवेट होंगे और स्टॉक का प्राइस रॉकेट हो सकता है इस प्राइस से भी जो पचास पैसे के आसपास अभी चल रहा है। तो डेफिनेटली इसको फॉलो करो। और दोस्तों देख सकते हो as per ticker tape website, ticker tape एक वेबसाइट है, अच्छी खासी वेबसाइट है, तो इसके अकॉर्डिंग स्टॉक अच्छी एक गुड प्राइस में मिल रहा है, मतलब ओवरबॉट जोन में नहीं है। और दूसरी बात दोस्तों आप देख सकते हो इसमें कोई भी रेड फ्लैग नहीं है, मतलब ये ना तो ये एएसएम कैटेगरी में है, जीएसएम कैटेगरी में, मतलब कोई भी कैटेगरी में नहीं है। तो अच्छी बात है कि ये स्टॉक अच्छे उसमें मिल रहा है। तो आप, और दोस्तों अगर मैं बात करूँ उसका शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न देखो इतना इंप्रेसिव नहीं है, आपको पता है अगर स्टॉक पचास पैसे के आसपास ट्रेड करा तो कुछ ना कुछ प्रमोटर डेफिनेटली अपनी हिस्सेदारी बेचते हैं, राइट। तो इसमें एटलीस्ट एट सत्रह परसेंट के आसपास प्रमोटर्स ने इनको होल्ड कर रखा, तो एक अच्छा नंबर ही फिगर निकल के आता है कि सत्रह परसेंट के आसपास कंपनी के प्रमोटर होल्ड कर रहे हैं और कंपनी ने एक भी शेयर प्लेज नहीं करा हुआ जो उनके पास है। और एक और बात बोलूँगा दोस्तों, मैंने इसका न्यूज़ निकालने की कोशिश करी कि कंपनी क्या इंसॉल्वेंसी तो फाइल नहीं कर रही है, तो मुझे तो कोई न्यूज़ नहीं मिली कि ये कंपनी इंसॉल्वेंसी फाइल कर रही है। अगर आपको कोई न्यूज़ मिलती है तो डेफिनेटली मेरे साथ शेयर करो ताकि मैं आपके साथ उसको अपडेट कर पाऊँ। तो अब स्टॉक के चार्ट के माध्यम से जानेंगे कि इस प्राइस से क्या स्टॉक रॉकेट हो सकता है, कुछ उम्मीद दिख रही है भाई रॉकेट होने की, तो देख लेते हैं। जैसे मैंने बताया स्टॉक लगातार पाँच सालों से एक टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है, जो निकल के आता है पचास पैसे। तो पचास पैसे के आसपास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है लास्ट कुछ सालों से। और ऐसी बात नहीं कि इसमें वॉल्यूम नहीं है, देख सकते हो यहाँ पर ये जो ये ट्रेड हुआ है, यहाँ पर बायर एक्टिवेट थे, मतलब कुछ लोग यहाँ पर इसको बेच रहे हैं स्टॉक को, ठीक है, और कुछ लोग बाय भी कर रहे हैं। तो मैं यही कह रहा हूँ कि आपको बिड डालनी पड़ेगी, अगर आपका चांस लगा तो डेफिनेटली आपको मिल जाएगा, अगर नहीं लगा तो भाई मैं क्या करूँ। और एक चीज़ और देखो दोस्तों, इसमें मजे की बात क्या है, अगर आप देखोगे ये जो वॉल्यूम है, ये जो वॉल्यूम निकल के आता है, ये वॉल्यूम निकल के आता है 46 मिलियन के आसपास। ये वॉल्यूम आपका जनरेट हुआ था 2017 के बीच में, ठीक है, मंथली चार्ट खुला हुआ है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे ये जो वॉल्यूम है और इस कैंडल का ये, ये है, ये कैंडल, तो इस कैंडल का जो लो है ना, अभी तक ये ब्रेक नहीं हुआ है, देख सकते हो आप। तो मतलब यहाँ पर किसी बड़े बंदे ने इसको बाय किया है, बड़े बंदे ने, और ये बंदा इस स्टॉक में यहाँ नीचे गिरने नहीं दे रहा है। देख सकते हो लगातार एक ही रेंज में ये ट्रेड कर रहा है लगातार पाँच सालों से। तो कुछ ना कुछ तो पचास पैसे के प्राइस में होगा, होगा ना, तभी तो कोई बंदा इसको पचास पैसे के प्राइस में बाय करने में लगा है, नीचे गिरने नहीं दे रहा। तो डेफिनेटली इसकी कुछ ना कुछ तो न्यूज़ फ्यूचर में लीक होगी और आउट हो सकती है। इसी वजह से जो बंदा है या जिसने यहाँ पर यहाँ बाई किया है इसको 46 मिलियन का ये वॉल्यूम है, तो इसको ये खबर पता है कि डेफिनेटली इसमें फ्यूचर में कुछ हो सकता है, इसलिए ये स्टॉक इसने अभी तक होल्ड करा हुआ और बेचा अभी तक नहीं है। तो मेरे हिसाब से भाई आप चार्ट के अकॉर्डिंग तो स्टॉक काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है, इसके जो टारगेट है काफ़ी बड़े टारगेट निकल के आते हैं। बड़े टारगेट की बात अभी करना एक नासमझी होगी, अभी आप बात करते हैं छोटे टारगेट की। तो अगर स्टॉक पचपन पैसे के ऊपर ये सस्टेन कर जाता है, पचपन पैसे के ऊपर सस्टेन कर जाता है, तो डेफिनेटली फिर ये आपको एक रुपये के टारगेट दिखा सकता है आराम से। उसके बाद अगर एक रुपये के ऊपर एक क्लोजिंग कर देता है तो मेरे हिसाब से साढ़े तीन रुपये के टारगेट ये आराम से आपको दिखा सकता है, ठीक है। तो भाई मेरे हिसाब से आप डेफिनेटली स्टॉक में बेट लगा सकते हो, लेकिन आप प्लीज़ अपनी रिसर्च इसमें ऐड कर लेना, चल सकते हो। कोई भी सुझाव होगा, कोई भी अपडेट होगा, नीचे कमेंट करके मुझे आप बतला सकते हो। आप हमें टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे। और प्लीज़ वीडियो में अगर आपने इतने देर तक देखा है, मुझे इतनी देर तक सुना है, तो आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो को शेयर कर देना यार। शेयर कर सकते हो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में और फेसबुक में शेयर कर सकते हो, ठीक है, टेलीग्राम में शेयर कर सकते हो, ट्विटर में शेयर कर सकते हो, इंस्टाग्राम स्टोरी में लगा सकते हो, मेल कर सकते हो, जहाँ जो करना आपको करो, लेकिन वीडियो को शेयर पक्का करके जाना, ठीक है। मिलता हूँ आपको अपने अगले वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.